राम राम सारे ने भाई जी, हरियाणा की वैकेंसी आ गई है, फाइनली Constable की वैकेंसी आ चुकी है। 6000 टोटल पद के ऊपर भर्ती करने जा रही है हमारी हरियाणा सरकार। इंपॉर्टेंट डेट्स देखते हैं इसमें। सबसे पहले आपको 20 तारीख से नोटिफिकेशन शुरू हो चुका है, आपको 20 तारीख से फॉर्म अप्लाई करने और आखिरी डेट आपके पास 21 मार्च तक की है। उसके बाद आपको दिखेगा कि कोई फीस नहीं लग रही है इस बार, हरियाणा सरकार ने मौज कर दी है, सीईटी के थ्रू पेपर हो रहा है और आपको कोई फीस पे नहीं करनी है इस बार, ठीक है जी। ये टेबल ऑफ कंटेंट नोटिफिकेशन में आपको दिया गया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। आपकी जो भी इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड हो, आपको लग रहा हो कि आपको इसके बारे में जानकारी चाहिए, आप इसको देख लीजिएगा। मैं कुछ की पॉइंट्स आपको इसके अंदर बता देता हूं जो आपके लिए जरूरी है। एग्जाम सीईटी के थ्रू रहेगा। अगर टोटल वैकेंसीज की बात की जाए तो 5000 वैकेंसीज मेल Constable की हैं और 1000 आपके पास फीमेल Constable की है। कैटेगरी वाइज यहाँ पे इसको डिवाइड करके दिया हुआ है कि जनरल की कितनी है, एससी की कितनी है, ओबीसी की कितनी है, ईडब्ल्यूएस की कितनी है, एक्स सर्विसमैन की कितनी है, वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्वेल्थ बेसिस पर एग्जाम हो रहा है और एक बहुत अच्छी चीज इस बार हरियाणा सरकार ने क्या की है, हायर एजुकेशन के लिए आपको इस बार कोई फालतू के मार्क्स नहीं मिलेंगे। जैसे पिछली बार के सर पेपर्स में देखा गया कि बच्चे Constable 12वीं के बेसिस पर देते थे, लेकिन हायर एजुकेशन की वजह से उनको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलते थे, जो एज मिलता था। तो इस बार एक पॉजिटिव इक्वालिटी लाने की बात की गई है सरकार द्वारा, मुझे बहुत पर्टिकुलरली पसंद आई है ये बात। एज की बात करें तो 18 से 25 वर्ष तक के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं और 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिला है इस बार क्लास आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि शेड्यूल कास्ट के लिए, बैकवर्ड कास्ट के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए भी 5 साल की रिलैक्सेशन है क्लास। ये ध्यान रखिएगा, ये पहली बार होने जा रहा है जहां पे ईडब्ल्यूएस के लिए एज रिलैक्सेशन आपके पास आ रही है, ठीक है। टेस्ट का क्वालिफिकेशन सेम रहेगा, सीईटी के सीईटी के थ्रू ही आपका पेपर होगा। उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा एज पर द स्टैंडर्ड्स जो आपको दिए हुए हैं। फिजिकल की जो रेस है आप उसको देख सकते हैं। महिला पुरुषों के लिए 2.5 किलोमीटर है 12 मिनट में, महिलाओं के लिए 1 किलोमीटर 6 मिनट में और एक्स सर्विसमैन के लिए है 1 किलोमीटर 5 मिनट में। तो दौड़ना भी शुरू करो, तैयारी भी शुरू करो। एग्जाम का पैटर्न बिल्कुल सेम है, वही आपको दिख रहा है कि हरियाणा के क्वेश्चन भी आएंगे, एनिमल हस्बेंड्री क्वेश्चन भी आएंगे, आपके डिपार्टमेंट बेस भी कुछ क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, कंप्यूटर के क्वेश्चंस रहेंगे, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके, सारा पेपर का पैटर्न ऑलमोस्ट सेम है, ज्यादा वेरिएशन नहीं आएगी। सो अभी से अपनी तैयारी शुरू करो, फिजिकल भी थोड़ा थोड़ा तैयार करो ताकि टाइमली इस नौकरी को पा लीजिए। टिल then तैयारी कीजिए अपने आप। Wish you all the best.